Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फेमस पोइट और playwright William Shakespeare की एक Sonnet के बारे में जिसका नाम है Why Is My Verse So Barren of New Pride. इसे Sonnet 76 के नाम से भी जाना जाता है। इसे 1590s में लिखा गया था मगर पब्लिश 1609 में किया गया है। ये Sonnet उनकी फेयर यूथ Sonnet सीक्वेंस का हिस्सा है। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही है, शेक्सपियर की सभी sonnets की तरह ये Sonnet भी एक एलिजाबेथन Sonnet है, यानी जो इसकी 14 लाइंस हैं वो 3 क्वाट्रेन्स यानी 4 लाइन स्टैंजा और 1 कपलेट यानी 2 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। साथ ही इस Sonnet की राइमिंग स्कीम है A B A B C D C D E F E F G G. Friends, इस Sonnet की थीम है लव एंड इट्स इंस्पिरेशन, यानी प्यार और प्यार क्या इंस्पिरेशन देता है पोएट को, किस तरह पोएट अपने लव को बार बार डिफाइन करता है, इसके बारे में ये Sonnet है। फ्रेंड्स, William Shakespeare का जन्म हुआ था 26 अप्रैल 1564 में और उनकी डेथ हुई थी 23 अप्रैल 1616 में। वो एक एलिजाबेथन पोएट, ड्रामेटिस्ट, एसेइस्ट और एक्टर थे। उन्होंने अपनी पूरी लाइफ टाइम में 37 प्लेज और 154 sonnets लिखे हैं और उनके सभी प्लेज और sonnets आज भी उतने ही फ्रेश और पॉपुलर हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब Sonnet पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Why is my verse so barren of new pride? Friends, verse का मतलब होता है पोयम और बैरन का मतलब होता है खाली। तो पोएट कहते हैं कि मेरी जो पोएम्स हैं, मेरी जो कविताएं हैं, वो प्राइड से, गर्व से इतनी खाली क्यों है, यानी उनमें गर्व की कमी क्यों है, न्यू, न्यू प्राइड की, यानी नए तरह के गर्व की। हमेशा बिल्कुल वैसी ही पुरानी चीज़ें रिपीट हो रही हैं, कुछ नया नहीं हो रहा मेरी कविताओं में, तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? सो फार फ्रॉम वेरिएशन और क्विक चेंज, और ये वेरिएशन से या क्विक चेंज से बहुत दूर हैं, यानी मेरी पोएम्स जो हैं उनमें वैरायटी नहीं है, उनमें डिफरेंसेस नहीं है, सारी पोएम्स बिल्कुल एक ही तरह हैं। तो मुझे लग रहा है कि मेरी पोएम्स अब बोरिंग होती जा रही हैं और मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि आखिर ऐसा क्यों है। Why with the time do I not glance aside, यानी समय के साथ जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है मैं क्यों ग्लैंस असाइड यानी बगल नहीं देखता हूँ। यहाँ पोइट का कहना का मतलब है कि मैं आउट ऑफ द बॉक्स क्यों नहीं देखता हूँ। हमेशा जो मैं सोचता था बस वही सोचता हूँ, वही लिखता हूँ, कुछ नया करने की कोशिश क्यों नहीं करता।
To new found methods and to compound strange, यानी मैं नए तरीकों को क्यों नहीं देखता। न्यू फाउंड मेथड्स यानी नए खोजे गए मेथड्स, मैं वैसे मेथड्स को क्यों नहीं देखता या उन कंपाउंड्स को, उन तरीकों को क्यों नहीं देखता जो मेरे लिए स्ट्रेंज हैं, जिन्हें मैं नहीं जानता, न्यू है वो मेरे लिए। Why write I still all one ever the same, यानी मैं ऐसा क्यों लिखता हूँ हमेशा एक जैसा, हमेशा बिल्कुल सेम, यानी एक ही चीज़ को मैं बार बार आखिर क्यों रिपीट करते रहता हूँ। And keep invention in a knotted weed, और इस तरह ऐसा करने से मैं इन्वेंशन को यानी कोई न्यू क्रिएशन को होने से रोक देता हूँ। अपनी क्रिएटिविटी को मैं उन्हीं कपड़ों में बार बार लपेट करके रख देता हूँ, कुछ नया नहीं सोचता। That every word doth almost tell my name, और ऐसा इतना हो चुका है कि हर एक वर्ड जो मैं लिखता हूँ वो मेरे नाम को बताती है, यानी उस वर्ड को पढ़कर ही समझ में आ जाता है कि ये मैंने लिखा है, क्योंकि बार बार मैं एक ही चीज़ रिपीट करते रहता हूँ, यही वर्ड्स बार बार मेरी पोएम्स में आते रहते हैं। Showing their birth and where they did proceed, और इससे क्या पता चलता है कि उन शब्दों का जन्म कहाँ हुआ है, वो कहाँ से निकले हैं। मेरी वर्ड्स मेरी पहचान बन गए हैं और उन्हें पढ़ने से ही ये समझ में आ जाता है कि उनका सोर्स, उनका बिगनिंग क्या है, यानी वो मेरे लिखे हुए वर्ड्स हैं, उन्हें मैंने लिखा है। O know sweet love, I always write of you, यानी मेरे लव माय लवर, ये बात जान लो कि मैं हमेशा तुम्हारे बारे में लिखता हूँ। And you and love are still my argument, और तुम और प्यार, तुम दोनों ही मेरे आर्ग्यूमेंट हो, मेरे पोएम्स के थीम हो। मैं जो भी लिखता हूँ वो तुम्हारे ही बारे में लिखता हूँ, तुम्हारे बारे में और प्यार के बारे में। And so all my best is dressing old words new, और इसीलिए जो मैं बेस्ट काम यहाँ पर कर रहा हूँ वो ये है कि मैं अपने पुराने शब्दों को थोड़े नए तरीके से लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरे वर्ड्स चेंज नहीं होने वाले, मेरा तरीका नहीं बदलने वाला, हाँ मैं कुछ नए तरीके से लिखने की कोशिश कर सकता हूँ। Spending again what is already spent, और ऐसा करके मैं क्या कर रहा हूँ तो उसे खर्च कर रहा हूँ जो पहले से खर्च हो चुका है, यानी जो वर्ड्स मैंने पहले ही लिख लिए हैं, जिन वर्ड्स को मैंने एक बार यूज़ कर लिया है, मैं दोबारा उन्हें यूज़ कर रहा हूँ। कोई क्रिएटिविटी नहीं है इसमें, लेकिन हाँ इससे शायद एक न्यूनेस आएगी मेरे वर्क्स में। For as the sun is daily new and old, क्योंकि जिस तरह ये जो सूरज है वो हर रोज़ नया भी होता है और पुराना भी होता है, यानी सूरज जब राइज करता है, जब सूरज उगता है तो वो एक न्यू होता है, वो नया होता है, और जब सूरज सेट कर जाता है, डूब जाता है, तो वो ओल्ड हो जाता है, पुराना हो जाता है।
So is my love still telling what is told. बिल्कुल उसी सूरज की तरह मेरा प्यार है जो अभी भी वही बता रहा है जो पहले बताया जा चुका है। यानी मैंने पहले ही अपनी कविताओं में तुम्हारे बारे में, प्यार के बारे में बता दिया है, लेकिन मैं दोबारा यही फिर से बता रहा हूँ। मेरा प्यार बिल्कुल उस सूरज की तरह है जो हमेशा न्यू भी रहेगा और ओल्ड भी रहेगा। और इसी के साथ फ्रेंड्स ये Sonnet ख़त्म हो जाती है। इस Sonnet में लव और वर्ड्स दोनों की ही इम्पोर्टेंस को समझाया गया है कि किस तरह पोइट के लाइफ में लव बहुत इंपॉर्टेंट है, वो अपने लवर से बहुत प्यार करता है और साथ ही वो अपने वर्ड्स का यूज़ करना चाहता है अपने इस लव को और बेहतर तरीके से डिफ़ाइन करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये थी William Shakespeare की sonnet 76, Why Is My Verse So Barren of New Pride.